अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरे अजीज़ तुलबा, welcome to active learners point. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं स्टैंडर्ड 4th का bridge course का test 3 subject english. ठीक है, बहुत ही इजी पेपर है, बहुत मज़ेदार पेपर है, बहुत अच्छा पेपर है। आप लास्ट तक वीडियो देखिए, किस तरह से सॉल्व करना है सीखिए, और अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है मैच द फॉलोइंग पिक्चर्स। आपको पिक्चर्स मैच करना है। अच्छा, ये video English medium, Urdu medium, semi English सब स्टूडेंट्स के लिए है। ठीक है, मराठी, इवन मराठी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी है ये video. Group A, group B. I am happy. तो देखिए पिक्चर्स, इसमें ये जो बॉय है वो सैड नज़र, स्लीपी नज़र आ रहा, इसमें हैप्पी नज़र आ रहा, तो I am happy को हम इससे जोड़ेंगे। I feel sleepy, तो ये जो फर्स्ट पिक्चर है इसमें बॉय स्लीपी नज़र आ रहा। I am angry, तो इस पिक्चर में एंग्री नज़र आ रहा। I am scared यानी मैं डरा हुआ हूँ, तो इसमें स्कैर्ड नज़र आ रहा। ठीक है, हैप्पी मीन्स खुश, स्लीपी मतलब से नींद आ रही है, एंग्री मतलब गुस्सा है, और स्कैर्ड मतलब डरा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 है complete the sentence by using proper word. आपको इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है और इन वर्ड्स को यूज़ करना है, जैसे कि इन यानी अंदर, बिहाइंड यानी पीछे, ऑन यानी ऊपर और नियर यानी बाजू में। फर्स्ट है the bird was sitting dash the branch, तो the bird was sitting on the branch, तो यहाँ क्या आएगा ऑन। सेकंड है she was hiding dash the cupboard, she was hiding behind the cupboard, यहाँ क्या आएगा बिहाइंड, यानी कि वो कबर्ड के पीछे छुप रही थी। She was hiding behind the cupboard. Third है there is some milk dash the bottle, there is some milk in the bottle, milk किस में है, बॉटल में है। ठीक है, तो यहाँ आएगा इन। फोर्थ है Amit sits dash the table, Amit sits near the table.
नियर, इस तरह से। उसके बाद है question number three, make new words by changing first alphabet. अब यहाँ देखिए कैट, कैट का सी चेंज कर के बी लगा दिए तो बन गया बैट, कैट बैट। उसी तरह मैन, यहाँ आप लगा दो एफ, फैन, या फिर मैन कैन। उसी तरह सेकंड है श्योर प्योर। उसी तरह थर्ड है ग्रो क्रो हेन मैन। आप कोई भी लेटर लगा सकते हैं। उसी के साथ मैन पी लगा देंगे तो पैन बन जाएगा। उसी तरह श्योर सी लगा देंगे तो बन जाएगा क्योर, हैन टेन, ग्रो और थ्रो भी हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रो क्रो ही रहने दीजिए आप। क्वेश्चन नंबर फोर है make four words from the given chart. इस चार्ट्स में, चार्ट में से लेटर यूज़ करके आपको फोर वर्ड्स बनाना है मीनिंगफुल, जैसे कि C A T cat, C A T cat. उसके बाद M A T mat, M A T mat, ठीक है। इसके बाद H I M him, him, M A N man, man, cat, mat, nib, N I B nib, P I N pin, S I T sit, H I T hit, M E N man. आप बहुत सारे वर्ड्स बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है match the picture with word. यहाँ पर पिक्चर्स दिए हुए हैं और यहाँ वर्ड्स दिए हुए आपको मैच करना है। फर्स्ट पिक्चर है कौन से वेजिटेबल की है, करेला, तो वेजिटेबल है ये एक, तो आप इसको इस तरह से मैच करेंगे। सेकंड है बनाना, एक फ्रूट है, फ्रूट से करेंगे। यह है फ्लावर और यह है एनिमल, ठीक है। इस तरह से आपको मैच करना है।
देखिए आपका पेपर फिनिश हो गया। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए ला सके। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.